Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं अमरजीत। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सातवें चरण की शिक्षक बहाली को लेकर। तो थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर क्या है कि आपको पता है कि सातवें चरण की शिक्षक बहाली में जो है आपको पता था कि प्रारंभिक शिक्षक बहाली होगा, लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि टेन प्लस टू मतलब हाई स्कूल और इंटरमीडिएट दोनों जो है आपके सातवें चरण के शिक्षक बहाली में ही जो है वो आपके शामिल होंगे। तो यहाँ पर जो है क्या है कि फिर से जो है वो रिक्तियों की गणना करने के लिए जो है वो बोला गया है। तो क्या है पूरा मामला यहाँ पर हम देखेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये है कि हो सकता है कि आपकी इस साल वैकेंसी जो है वो कंप्लीट ना हो पाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि इस साल के लास्ट तक जाते जाते आपकी वैकेंसी कंप्लीट हो, लेकिन मैक्सिमम चांस है कि बहुत ज़्यादा आपका टाइम लगने वाला है। क्या है पूरा मामला उसको हम देखेंगे और आप जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ जाएंगे। एक तरीके से समझ सकते हैं कि जो आपके सातवें चरण की शिक्षक बहाली थी, जिसको आप समझ रहे थे कि बहुत ही जल्दी जो है वो फाइनल हो जाएगा, तो थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम भी है और थोड़ा सा इसमें टाइम भी लगेगा। और बहुत सारे लोगों के साथ जो है यदि गवर्नमेंट सही तरीके से डिसीजन लेकर काम नहीं करती है तो बहुत सारे लोगों के साथ जो है वो आपका अन्याय भी जो है वो आपका होने वाला है। तो क्या है पूरा मामला इसको हम देखेंगे। तो यहाँ पर जो है एक एक पॉइंट के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। आप जो है इसकी वीडियो बिल्कुल ना करें, बल्कि स्पीड बढ़ाकर जो है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है कि यहाँ पर हम बता दें कि सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या बताया गया कि सातवें चरण के शिक्षक बहाली में जो है वो प्राइमरी से लेकर प्लस टू मतलब एक से लेकर पाँच तक, छः से लेकर आठ तक, नौ से लेकर कक्षा दसवीं तक और ग्यारहवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक। यहाँ पर जो है वो आपके एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि चार बैच में जो है वो आपके जो सातवें चरण की शिक्षक बहाली है, ये जो है बहाली प्रक्रिया आपकी जो है वो फाइनल होगी। अब यहाँ पर क्या है कि अब किस तरीके से गवर्नमेंट करता है उसके बारे में जो है वो हम यहाँ पर देखेंगे। हमने आपको बता दिया कि ए, मतलब प्लस टू वाले भी जो हैं वो आपके एलिजिबल रहेंगे। अब यहाँ पर क्या है कि जिसका मास्टर डिग्री है वो आपका इंटरमीडिएट में जो है वो एलिजिबल हो जाएगा, मतलब क्लास प्लस टू वाले में जो है वो एलिजिबल होगा। फिर उसके बाद जो बीएड कैंडिडेट हैं, बीएड कैंडिडेट के लिए बहुत ज़्यादा चांस है। एक मतलब बीएड कैंडिडेट के लिए आप देखेंगे तो क्लास वन से टेन टेंथ तक जो है ये टीचर बन सकते हैं बिहार के अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पर क्या है कि जो डीएलएड कैंडिडेट हैं वो आपके कक्षा एक से लेकर जो है वो पाँच तक बन सकते हैं, जिनका ग्रेजुएशन नहीं है वो। और बाकी ए, ए, बाकी जिनका ग्रेजुएशन है वो कक्षा एक से लेकर आठ तक टीचर बन सकते हैं, जो कि बीएड वाले जो हैं वो दोनों में बन सकते हैं, मतलब कक्षा एक से पाँच तक भी, छः से आठ तक भी, प्लस नौ और दस में भी बन सकते हैं, और इलेवेंथ और ट्वेल्थ में तो जो है वो आपको मास्टर डिग्री चाहिए। अब यहाँ पर क्या है कि अब यहाँ पर अब इसको जो है वो आप समझ लिए और फिर आगे हम जो है वो आपके यहाँ पर जो है वो देखेंगे। अब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो सातवें चरण की शिक्षक बहाली है उसमें जो है वो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि सातवें चरण में जो है वो सेकेंडरी के नौवीं एवं दसवीं और प्लस टू के ग्यारहवीं एवं बारहवीं कक्षा तक के शिक्षकों की नियुक्ति जो है माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की तरफ से तैयारियां की। तो जिला शिक्षा पदाधिकारियों ने निर्देश दिया कि इकतीस दिसंबर 2022, इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर क्या है कि पहले सातवें चरण में प्रारंभिक शिक्षकों मतलब एक से आठ तक की शिक्षक बहाली हो रही थी, लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक जो है इसमें शिक्षक बहाली इसमें होगी, इसमें जो है वो आपका ऐड कर दिया गया। और यहाँ पर क्या है कि जो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक हैं, उन टीचरों को भी जो है वो डाटा इकट्ठे करने के लिए बोला गया था, क्योंकि आपको पता है कि कक्षा छः से मतलब कक्षा एक से आठ तक जो रिक्तियाँ थी उसको तो रिक्तियाँ इकट्ठा कर लिया गया है और रिक्तियाँ की संख्या जो है जल्द ही आपको पोर्टल पर देखने को मिलेगा, लगभग बयासी हज़ार जो है वो आपके पद रिक्त हैं। लेकिन यहाँ पर जो है नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक रिक्त पदों की संख्या जो है अभी तक नहीं आया है। इसके लिए यहाँ पर बताया गया कि सेवानिवृत्त होने वाले सेकेंडरी तथा प्लस टू के शिक्षकों की अलग से सूची तैयार किया जाए और पंद्रह दिनों के अंदर जो है वो रिक्तियाँ की गणना किया जाए। मतलब अब जो है वो आपका फिर से रिक्तियों का गणना होगा, जो कि यहाँ पर पंद्रह दिन का टाइम सिर्फ और सिर्फ दिया गया है। आप समझ सकते हैं कि कक्षा नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक उतने विद्यालय भी नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी मान लीजिए पंद्रह दिन का टाइम मिलता है तो कम से कम इन लोग जो है मान लीजिए सही तरीके से करते हैं तो पंद्रह दिन में तो दे देंगे, लेकिन मान लीजिए एक तरीके से एक महीना तो आपका लग ही जाएगा रिक्तियाँ इकट्ठा करने में। अब यहाँ पर क्या है कि जो मान लीजिए रिक्तियाँ इन लोग ले रहे हैं तो जो टीचर रिटायर हो रहे हैं वो आपके रिटायर होंगे इकतीस दिसंबर 2022 तक, मतलब जो आपका ये 2022 चल रहा है इसके मतलब लास्ट तक, मतलब आप समझ सकते हैं 31 दिसंबर 2022 तक जो है ये टीचर रिटायर हैं उनको भी रिक्तियाँ जो हैं वो देना है। अब नॉर्मल सी बात है, आप समझ सकते हैं कि किसी भी विद्यालय में जो है वो आपके प्लस टू तक जो है मतलब जो आपका क्लास नाइन्थ और टेंथ है सेकेंडरी है, फिर उसके बाद जो है वो आपका प्लस टू है, इसमें 31 दिसंबर 2022 तक रिक्तियाँ मांगा गया है। तो नॉर्मल सी बात है यहाँ पर टीचर जो है वो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, क्योंकि ये रिटायर होंगे आपके 31 दिसंबर 2022 तक। तो नॉर्मल सी बात है ये टीचर 31 दिसंबर 2022 तक विद्यालय में काम करेंगे तो 31 दिसंबर 2022 के बाद ही तो अलग टीचर जाएंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि ये भी उसी विद्यालय में काम करते रहेंगे और उसी विद्यालय में नए टीचर की नियुक्ति हो जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट इस तरीके से तो सैलरी देगी नहीं, ऑलरेडी ही गवर्नमेंट जो है वो शिक्षक भर्ती से भागती है। तो यहाँ पर जो है वो आप एक तरीके से आप अब खुद से जो है वो सोच सकते हैं कि 31 दिसंबर 2022 तक जो है वो रिक्तियाँ मांगा गया है। तो नॉर्मल सी बात है इसके बाद ही जो है वो नए टीचरों का ज्वाइनिंग जो है वो दिया जाएगा। भले ही जो है वो ज्वाइनिंग की प्रक्रिया और जो रिजल्ट वगैरह है या फिर जो कोई भी प्रोसेस है गवर्नमेंट जो है वो अपना पूरा कर ले, लेकिन नियुक्ति जो देगी आपकी 31 दिसंबर 2022 तक ही जो है वो देगी। एक समस्या हमने आपको यहाँ पर दिखा दिया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने जो बोला था ऊपर कि लगभग एक साल तक जो है वो लग जाएगा, मतलब इस साल असंभव नहीं है। तो यहाँ से आप जो है खुद समझ सकते हैं कि प्लस टू के टीचर को जो है मतलब नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ और ट्वेल्थ, मतलब जो आपका सेकेंडरी है प्लस जो आपका प्लस टू का स्कूल है, उन उन विद्यालयों में जो है वो टीचरों की नियुक्ति जो है वो आपकी इकतीस दिसंबर दो हज़ार दो हज़ार बाईस के बाद ही जो है वो आपका दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर जो है दिक्कत कहाँ होने वाला है। हमने आपको बता दिया कि जो नियुक्ति दिया जाएगा वो 31 दिसंबर 2022 मतलब 2022 के लास्ट में, और ये दिया जाएगा आपके जो दो टीचर हैं, एक तो आपके मास्टर डिग्री वाले हैं मतलब इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, और फिर उसके बाद आपके बीएड वाले हैं नाइन्थ और टेंथ में। अब यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए कोई भी कैंडिडेट कोई भी कैंडिडेट जो है वो बीएड किया हो, मतलब वो बीएड किया हो या फिर मान लीजिए जो है वो डीएलएड किया हो और वो जो है वो मास्टर डिग्री भी किया हो। अब यहाँ पर क्या है कि अब यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए अब या इसका चयन तो जो है वो आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है, मेरिट वगैरह सही है, तो इसका जो है वो चयन मास्टर डिग्री में हो गया। फिर उसके बाद यदि गवर्नमेंट नीचे से नहीं आपका स्टार्ट करती, मतलब नीचे से नहीं आप ऊपर से समझिए, मतलब यदि गवर्नमेंट जो है इलेवेंथ ट्वेल्थ और नाइन्थ टेंथ और छः से लेकर आठवीं तक और एक से लेकर पाँचवीं तक, यदि गवर्नमेंट ऊपर से नहीं आती है कि हम पहले मतलब पहले प्लस टू वालों को ज्वाइनिंग दे, फिर उसके बाद जो है वो सेकेंडरी वालों को ज्वाइनिंग दे, फिर उसके बाद जो है वो आपके मिडिल को ज्वाइनिंग दे, फिर आपको जो है प्राइमरी को ज्वाइनिंग दे, यदि इस तरीके से ऊपर से करती है तब तो सीट बहुत ज़्यादा बच जाएगा, सॉरी बचेगा नहीं, पूरा सीट जो है वो आपकी एडजस्ट हो जाएंगे, किसी को दिक्कत जो है वो नहीं होगा। लेकिन यदि गवर्नमेंट सभी का विज्ञापन निकाल दे कि आप जो है वो प्लस टू वाले में भी आवेदन करिए, फिर उसके बाद जो है वो आप सेकेंडरी वाले में भी आवेदन करिए, फिर उसके बाद जो है आप मिडिल में भी आवेदन करिए, फिर उसके बाद जो है वो आप प्राइमरी में भी आवेदन करिए। अब यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए जो कैंडिडेट जो कैंडिडेट कोई एक ऐसा व्यक्ति हो जो बीएड भी किया हो और मास्टर डिग्री भी लिया हो, तो नॉर्मल सी बात है वो जो है वो व्यक्ति यदि उसका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बैठ जाता है तो एक से लेकर वो कक्षा बारहवीं तक के लिए जो है वो आवेदन करेगा। अब आप समझ सकते हैं एक से लेकर कक्षा बारहवीं तक के लिए वो आवेदन करेगा। अब उसका मान लीजिए कि यदि गवर्नमेंट उसका मेरिट वगैरह ठीक ठाक है तो उसका मतलब प्लस टू में भी ज्वाइनिंग हो जाएगा, फिर उसके बाद जो है उसका सेकेंडरी में भी ज्वाइनिंग हो जाएगा, मतलब एक जो आपका हाई स्कूल है उसमें भी ज्वाइनिंग हो जाएगा, फिर उसके बाद जो है वो आपका इसका जो है मिडिल में भी ज्वाइनिंग हो जाएगा, फिर इसका इसका जो है वो प्राइमरी में ही ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब आप समझिए इसका चारों जगह ज्वाइनिंग हो जाता है तो नॉर्मल सी बात है वो जो है वो मास्टर डिग्री लेकर जो है वो प्लस टू के विद्यालय में जाएगा। अब यहाँ पर प्लस टू के विद्यालय में जाएगा तो इसका तीन सीट जो है वो अतिरिक्त रह जाएगा, मतलब यहाँ पर तीन बच्चों का भविष्य जो है वो बर्बाद एक तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से आप समझ सकते हैं। यदि मान लीजिए वो मास्टर डिग्री नहीं है फिर भी जो है वो बीएड कैंडिडेट है तो नॉर्मल सी बात है वो हाई स्कूल में जाएगा ही। यदि उसका मेरिट बैठता है तो हाई स्कूल में भी उसका सिलेक्शन हो जाता है, फिर उसका मिडिल में भी सिलेक्शन हो जाता है, फिर उसका प्राइमरी में भी सिलेक्शन हो जाता है। तो मान लीजिए नॉर्मल सी बात है ये जो है वो व्यक्ति हाई स्कूल में ही ज्वाइनिंग लेगा। अब यदि हाई स्कूल में ज्वाइनिंग लेता है तो फिर भी इसका जो है मतलब ये जो है दो सीट बर्बाद कर देगा, मतलब दो कैंडिडेट का जो है वो यहाँ पर भविष्य फ्यूचर जो कुछ भी आप समझ सकते हैं यहाँ पर जो है वो बर्बाद हो जाएगा नॉर्मल तरीके से। अब क्योंकि आपको आपने देखा होगा कि इसके पहले जो आपके मिडिल में बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे लोग बीएड किए होते हैं या फिर बहुत सारे लोग डीएलएड जो किए होते हैं, मतलब मान लीजिए ग्रेजुएशन भी उन लोग कर लिए होते हैं, तो बहुत सारे लोगों का प्राइमरी में भी सिलेक्शन हो जाता है, जूनियर में भी सिलेक्शन हो जाता है। सबसे पहले गवर्नमेंट प्राइमरी में ज्वाइनिंग देती थी, तो प्राइमरी में ज्वाइनिंग करने के बाद जो है फिर उसके बाद मिडिल में ज्वाइनिंग होता है तो प्राइमरी का छोड़ देते हैं, मिडिल में ज्वाइनिंग कर लेते हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो है बहुत सारे लोगों का नुकसान हो जाता है एक सीट। वहीं जो है आपने देखा होगा कि छठवें चरण में जो शिक्षक बहाली हुआ था उसकी जो है बहुत सारी रिक्तियाँ जो हैं वो बच चुकी थी, क्योंकि नॉर्मल सी बात है आपको पता है कि बहुत सारे लोग CTET वगैरह क्वालिफाई हैं, वो एलिजिबल हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो रिक्त पदों की संख्या बच गई। तो यही पूरा एक तरीके से स्ट्रक्चर था, इसी तरीके से गवर्नमेंट नहीं हुई थी। फिर उसके बाद आपको पता है कि फीमेल और मेल वाला भी मामला फंसता है। बहुत जगह क्या होता है कि मेल का सीट है वहाँ पर फीमेल को तो सिलेक्शन दे देते हैं, लेकिन जहाँ पर फीमेल की सीट बच जाती है वहाँ पर मेल को जो है वो ज्वाइनिंग नहीं देते हैं। तो इस तरीके से भी बहुत ज़्यादा सीट वगैरह बच गया था। अब मान लीजिए गवर्नमेंट यदि अपने तरीके से सही करती है कि मान लीजिए हम सबसे पहले जो भर्ती प्रक्रिया फाइनल करेंगे, मतलब एक तरीके से ज्वाइनिंग लेटर देंगे, तो सबसे पहले हम प्लस टू वालों को देंगे, तब तो ये बहुत अच्छा तरीका है, क्योंकि जिनका भी सिलेक्शन हो जाएगा प्लस टू में, सही है, नॉर्मल सी बात है, प्लस टू में सिलेक्शन हो जाएगा तो वो नीचे के क्लास में नहीं भरेंगे। फिर उसके बाद प्लस टू में होने के बाद जो है वो हाई स्कूल की वैकेंसी, मतलब हाई स्कूल का ज्वाइनिंग का प्रक्रिया, मतलब वो मतलब ए, ए, आवेदन वगैरह या फिर ज्वाइनिंग का प्रोसेस करें, तो नॉर्मल सी बात है यदि मान लीजिए उनका यदि हाई स्कूल में सिलेक्शन हो जाता है तो नॉर्मल सी बात है वो मिडिल और प्राइमरी में जो है फॉर्म नहीं भरेंगे, उनका ऑलरेडी हाई स्कूल में जो है वो सिलेक्शन हो गया है। फिर उसी तरीके से यदि मिडिल में मतलब जो आपका जूनियर है यहाँ पर गवर्नमेंट वैकेंसी निकालती है तो नॉर्मल सी बात है यदि जूनियर में किसी का सिलेक्शन हो जाता है तो प्राइमरी में नहीं भरेगा। फिर यदि गवर्नमेंट लास्ट में प्राइमरी का निकालती है तो नॉर्मल सी बात है ऊपर के हर एक सीट व्यक्ति जो है वो ले लिए होंगे और अपने जगह जो है ज्वाइनिंग कर लिए होंगे। तो यहाँ पर जो है वो प्राइमरी में बहुत सारे लोगों का जो है वो सिलेक्शन हो जाएगा। मान लीजिए बहुत सारे लोग बीएड भी हैं, उनका यदि ऊपर सिलेक्शन नहीं हुआ है तो वो जो है प्राइमरी में आकर जो है वो सिलेक्ट हो जाएँगे। तो इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से सिलेक्ट हो जाएँगे और बहुत उतना सीट भी नहीं बचेगा और बहुत सारे लोगों का भविष्य भी जो है वो बर्बाद नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को इस तरीके से करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आप समझिए, अब यहाँ पर गवर्नमेंट इस तरीके से करती है तो हमने आपको दिखाया कि इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर 2022 तक जो है वो आपके यहाँ पर क्या है कि प्लस टू के और हाई स्कूल के जो है वो मतलब रिक्तियाँ मांगी गई है। तो आप समझ सकते हैं कि इनका तो ज्वाइनिंग होगा, तो आप एक तरीके से आप कंफर्म हो जाइए कि इनका जब ज्वाइनिंग होगा तो 31 दिसंबर 2022 के बाद ही होगा, मतलब ये ज्वाइन विद्यालय में ज्वाइनिंग करेंगे, भले ही पूरी प्रक्रिया पहले ही जो है वो आपकी समाप्त हो जाए। तो नॉर्मल सी बात है इकतीस दिसंबर 2022 तक आपके प्लस टू और हाई स्कूल का जो हाई स्कूल के टीचर का ज्वाइनिंग होगा, तो नॉर्मल सी बात है इसके बाद जो है वो आप समझ सकते हैं कि फिर उसके बाद जो है वो आपके मिड जूनियर स्कूल का मतलब मिडिल क्लास का, फिर उसके बाद जो है वो आपका प्राइमरी का करना रहेगा। तो गवर्नमेंट कितना भी फास्ट तरीके से करे तो छः मंथ छः मंथ का जो है वो टाइम गवर्नमेंट जो है वो आपका ले ही सकती है। तो यहाँ पर जो है एक तरीके से जो मतलब गवर्नमेंट के गवर्नमेंट ने सातवें चरण में जो है वो आपके प्लस टू और हाई स्कूल को शामिल किया, इसलिए जो है ये आपका टाइम लग रहा है, जो कि रिक्तियाँ भी गवर्नमेंट ने पीछे से इकट्ठा नहीं किया है। गवर्नमेंट भी जो रिक्तियाँ मांग रही हैं वो आपकी मांग रही है इकतीस दिसंबर 2022 तक, तो इसलिए ज़्यादातर चांस यही है कि टाइम जो है वो आपका लगेगा। बाकी अब आगे देखिए क्या होता है, किस तरीके से होता है, वो तो आगे आने के बाद ही होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसके बारे में था, और बिल्कुल आप ये ना सोचें कि मतलब यहाँ पर गलत वगैरह न्यूज़ शेयर किया जाता है। हमने आपको पूरा प्रूफ भी दिखाया कि हमने जो बात करें, हम जो डिस्कस करें, किस तरीके से कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी जो है वो आपके सातवें चरण में जो है प्राइमरी के लिए बता दें, अभी तक जो है वो आपके बयासी हज़ार पोस्ट जो है मतलब प्रारंभिक शिक्षक एक से लेकर कक्षा आठवीं तक के लिए जो है बयासी हज़ार जो है वो शिक्षकों की रिक्तियाँ तो बताई जा रही है, लेकिन अभी उन पर पोर्टल पर जो है वो नहीं दिखाए। पोर्टल पर आने के बाद कंफर्म हो जाएगा कि हाँ हकीकत हकीकत में बयासी हज़ार है कि इससे कम है। तो यहाँ पर जो है इसके लिए है हमने बता ही दिया कि फिर से जो है वो आपकी रिक्तियाँ की गणना की जा रही है, जो कि प्लस टू के लिए विद्यालय और जो आपके माध्यमिक शिक्षा है मतलब हाई स्कूल के विद्यालय हैं, उन विद्यालयों की रिक्तियों की जो है फिर गणना की जा रही है। पंद्रह दिन का डेट दिया गया, लेकिन आप समझ सकते हैं कि तीस मतलब एक महीने तो जो है वो आपके कम से कम लग ही सकते हैं।
फिर यहाँ पर इस साल की वैकेंसी को लेकर है तो गवर्नमेंट यदि सही तरीके से करे तो मान लीजिए इस साल के फाइनल तक आपके प्लस टू वाले और जो आपके हाई स्कूल वाले हैं उनकी ज्वाइनिंग हो जाती है, फिर उसके बाद मिडिल और जो मतलब आपके जूनियर का और प्राइमरी का भी जो है वो अगले छः महीने के अंदर जो है वो गवर्नमेंट जो है वो यदि सही तरीके से करे तो अपनी वैकेंसी जो है वो फाइनल कर सकती है और स्कूलों में जो है टीचरों को ज्वाइनिंग भी जो है वो दे सकती है। तो यहाँ पर यही अपडेट था, बाकी जो कोई भी अपडेट वगैरह होता है तो हम शेयर कर देते हैं। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। यदि अभी तक आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो बिल्कुल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.